दोस्तों, SiyaRam classes indore में आपका स्वागत है। दोस्तों, हमारी ये जो एमपी की सीरीज़ हमने चालू की है, इसका ये पहला लेक्चर होने जा रहा है, जिसमें हम पढ़ेंगे जनरल इंट्रोडक्शन ऑफ एमपी। इसमें हम एमपी का जितना भी सामान्य परिचय है, जो भी सामान्य से फैक्ट है, सामान्य सी बातें हैं, उनको डिस्कस करेंगे। तो आइए सबसे पहले देखते हैं कि एमपी का गठन कब हुआ, मतलब एमपी जो है वो इस्टेब्लिश कब हुआ। तो एमपी का गठन हुआ है 1 नवंबर 1956 को, फर्स्ट नवंबर 1956, है ना। ये डेट बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, <coughs> इस डेट को आप याद कर लीजिए, है ना। अब जब ये 1 नवंबर 1956 में एमपी बना था तो एमपी और छत्तीसगढ़ एक साथ थे, है ना। जो अभी प्रेजेंट में छत्तीसगढ़ स्टेट है, ये अलग से कोई स्टेट नहीं था, ये एमपी के साथ में ही जुड़ा हुआ था, है ना। लेकिन 1 नवंबर 2000 को क्या हुआ, एमपी से छत्तीसगढ़ को अलग कर दिया गया और जो हमारा प्रेजेंट फॉर्म है वो 1 नवंबर 2000 को आया। मतलब एमपी का प्रेजेंट फॉर्म कब आया, 1 नवंबर 2000 को। इसमें क्या विशेषता थी या क्या खास बात थी कि एमपी और छत्तीसगढ़ अलग-अलग हो चुके थे। एकदम ठीक बात है। इसीलिए हम एमपी के फाउंडेशन डे के रूप में 1 नवंबर को जानते हैं, है ना। मतलब 1 नवंबर को हम क्या मनाते हैं, फाउंडेशन डे ऑफ एमपी। ठीक बात है। अब मध्य प्रदेश हम नाम सुनते हैं, ये जो नाम है मध्य प्रदेश, ये किसने दिया? ये नाम दिया पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। किसने? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। चलिए, ये बहुत ही सिंपल फैक्ट्स हैं जो अभी हम शुरुआत में स्टडी कर रहे हैं। इन जैसे जैसे लेक्चर्स आगे बढ़ेंगे हम इसमें डीप जाते जाएंगे, है ना। क्योंकि देखिए, अगर कोई व्यक्ति कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहा है तो उसे ये सभी फैक्ट्स जो हैं ये बहुत ही ईजी लगेंगे। लेकिन अगर कोई एस्पिरेंट जस्ट तैयारी शुरू करने जा रहा है तो उसके लिए भी ये पॉइंट्स नए लगेंगे, है ना। तो अब देखते हैं मध्य प्रदेश की कैपिटल क्या है, राजधानी क्या है, ये तो सभी लोगों को मालूम है, भोपाल। <coughs> ठीक है। अब मध्य प्रदेश की पॉपुलेशन क्या है, ये एक ऐसा पॉइंट है कि कई बार एग्जाम्स में पूछा जाता है और जो व्यक्ति या जो मेरे भाई हैं उनने अगर ये चीज़ याद नहीं की कि एग्जाम में ये नहीं पूछा जाएगा तो वो वहाँ पर कंफ्यूज, कंफ्यूजन के कारण गलत ऑप्शन टिक करके आ जाते हैं या गलत ऑप्शन मार्क करके आ जाते हैं। तो इसको याद करने का तरीका है 7 26 26 809। ठीक है, देखिए कितनी आसानी से याद हो जाएगा, 7 26 26 809।
ये क्या है? एमपी की पॉपुलेशन। लेकिन प्रेजेंट में ये पॉपुलेशन बढ़ चुकी होगी, पर हम जब भी पढ़ते हैं तो पिछली जो लेटेस्ट सेंसस है, जनगणना जो है, उसके अकॉर्डिंग पढ़ते हैं। तो <coughs> सेंसस 2011 के अकॉर्डिंग, जो कि अभी हाल में लेटेस्ट सेंसस है, उसके अकॉर्डिंग एमपी की जो पॉपुलेशन है वो कितनी है? सात छब्बीस छब्बीस आठ सौ नौ। ठीक बात है। मैं इस तरीके से इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि ये बहुत आसानी से याद हो जाता है हमें, है ना। अब दोस्तों हम देखेंगे <coughs> कि एमपी में स्टेट फ्लावर कौन सा है, स्टेट बर्ड कौन सा है, स्टेट ट्री कौन सी है, फिश कौन सी है और एनिमल कौन से है। तो सबसे पहले स्टेट फ्लावर ऑफ एमपी है वाइट लिली। कौन सा? वाइट लिली, ठीक है। स्टेट बर्ड ऑफ एमपी है पैराडाइज फ्लाई कैचर। क्या? <coughs> पैराडाइज फ्लाई कैचर। और इसी के जो दूसरे नाम हैं वो हैं दूधराज, शाह बुलबुल या टिटेनी। तो इन सभी नाम को आप अच्छे से याद रखें क्योंकि कोई भी नाम एग्जाम्स में पूछा जा सकता है। मान लीजिए आपने याद किया पैराडाइज फ्लाई कैचर मध्य प्रदेश का स्टेट जो है स्टेट बर्ड है, है ना, और पेपर में जो ऑप्शन था वहाँ पे टिटेनी लिख के दे दिया, तो आप वहाँ पे कंफ्यूज हो जाएंगे। इसीलिए जितने भी ये नाम हैं उन सभी को आप अच्छे से याद रख लें। अब स्टेट ट्री कौन सा है? मध्य प्रदेश का जो स्टेट ट्री है वो कौन सा है? वो है बनियान ट्री। बरगद का जो वृक्ष होता है वो है मध्य प्रदेश का स्टेट ट्री, ठीक है। अब स्टेट फिश क्या है? राजकीय मछली कौन सी है? तो ये है <coughs> महाशीर। इसका नाम क्या है? महाशीर, ठीक है। और इसी का साइंटिफिक अगर अपन नेम देखते हैं कि साइंटिफिक नेम कौन सा है, तो वो है टोर टोर। कई बार क्या होता है दोस्तों कि जो कॉमन एकदम आसान से फैक्ट्स होते हैं उनको टफ बनाने के लिए साइंटिफिक की ओर ले जाया जाता है। जैसे एग्जाम में महाशीर बहुत इजी हो जाएगा तो वो वहाँ पे टोर टोर ऑप्शन में दे देंगे, है ना। तो हमें सभी बातें ध्यान में रखते हुए पढ़ते चलना है। अब स्टेट एनिमल कौन सा है? स्टेट एनिमल है स्वाम्प डियर। कौन सा? Swamp deer. अब इसको हम हिंदी में क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं बारहसिंगा। और एक बहुत ही इससे जुड़ा <coughs> इंपॉर्टेंट फैक्ट है, उसको याद रखें दोस्तों कि जो स्वाम्प डियर बारहसिंगा जो है ये ब्रेडरी प्रजाति का है, है ना। मध्य प्रदेश का राजकीय पशु जो है वो है बारहसिंगा ब्रेडरी प्रजाति का। ये जो ब्रेडरी प्रजाति मैंने बोला है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, इसको याद रखें, ठीक है। अब मध्य प्रदेश का राजकीय गान कौन सा है, स्टेट सॉन्ग कौन सा है? स्टेट सॉन्ग है मेरा मध्य प्रदेश, है ना, मेरा मध्य प्रदेश है। और इसके बारे में एक छोटा सा मैं आपको होमवर्क देना चाहता हूँ, बहुत ही आसान सी बात है कि मेरा मध्य प्रदेश किसने लिखा है और किसने गाया है, ये आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं, है ना।
अब स्टेट स्पोर्ट्स कौन सा है, जो राजकीय खेल है वो कौन सा है, वो है मलखंब। कौन सा? मलखंब, जिसमें एक पोल होता है और उस पोल पर चढ़ के जो एथलीट होते हैं वो कलाबाजियां दिखाते हैं, <coughs> है ना। और ये जो मलखंब है ये 2013 में बना था, मध्य प्रदेश का राजकीय खेल। कब बना था? 2013 में, ठीक है। अब स्टेट ड्रामा कौन सा है, राजकीय नाट्य कौन सा है, नाट्य कौन सा है राजकीय, ये है माच। इसको बहुत ही ध्यान रखें दोस्तों, क्योंकि ये एग्जाम्स में पूछा जा सकता है, माच, है ना। अब चलिए, ये तो बात हो गई हमारी स्टेट एनिमल्स, बर्ड्स, इन सब चीज़ों की। अब हम बात करते हैं विधानसभा की सीट्स कितनी हैं, राज्यसभा की सीट्स कितनी हैं और लोकसभा की सीट्स कितनी हैं। तो I hope friends, आपने जब पॉलिटी पढ़ी होगी तो वहाँ पर आपने अच्छे से पढ़ लिया होगा कि विधानसभा क्या कहलाती है, राज्यसभा क्या कहलाती है, लोकसभा क्या कहलाती है। तो यहाँ पर सिर्फ हम उनकी सीट्स के बारे में डिस्कस करेंगे। तो विधानसभा की प्रेजेंट में जो सीट्स एमपी में हैं वो हैं 230। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, क्योंकि हाल ही में ये 230 हो चुकी हैं, इसके पहले तक ये 231 हुआ करती थी। तो विधानसभा की सीट्स कितनी है एमपी में? 230। और इन सीट्स में से जो एससी कैटेगरी है उनके लिए 35 सीट्स रिजर्व्ड है, और जो एसटी कैटेगरी है, जनजातीय जो कैटेगरी है, उनके लिए सैंतालीस, फोर्टी सेवन सीट्स रिजर्व्ड है, ठीक है। अब ये बा-, एक बात क्लियर हो गई। <coughs> अब हम बात करते हैं राज्यसभा की सीट्स कितनी है। तो राज्यसभा की जो एमपी में सीट्स हैं वो हैं 11। कितनी हैं? 11। और एक और आप, ए, कमेंट करके बात बताइए कि राज्यसभा में रिजर्वेशन होता है या नहीं होता है। इस चीज़, ये एक आपका होमवर्क क्वेश्चन है, इसको आप कमेंट करके बताइए, ठीक है। अब हम देखेंगे लोकसभा में कितनी सीट्स होती हैं। लोकसभा में <coughs> एमपी में टोटल 29 सीट्स हैं। कितनी सीट्स हैं? 29 सीट्स, 29 सीट्स। और 29 में से 10 सीट जो हैं वो रिजर्व्ड हैं। अब 10 सीट किसके लिए रिजर्व्ड हैं? 10 सीट रिजर्व्ड हैं एससी और एसटी कैटेगरी के लिए। तो आइए देखते हैं 10 में से 4 सीट्स जो हैं वो हैं एससी कैटेगरी के लिए और जो 6 सीट्स हैं वो हैं एसटी कैटेगरी के लिए। तो अब देखते हैं 4 सीट्स कौन-कौन सी हैं जो एससी कैटेगरी के लिए रिजर्व्ड हैं। तो वो सीट्स हैं <coughs> भिंड, टीकमगढ़, उज्जैन और देवास। दोस्तों इन सीट्स को आप बहुत ही अच्छे से याद कर लें, क्योंकि यहाँ पर कई लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं और कंफ्यूजन के कारण एग्जाम में गलत ऑप्शन मार्क करके आ जाते हैं। तो इनको बड़ी ही ध्यान से याद करें कि लोकसभा की जो सीट्स हैं, सीट्स हैं उनमें से 10 सीट्स टोटल रिजर्व्ड हैं और उनमें से 4 सीट्स जो हैं वो एससी के लिए हैं। और कौन सी सीट्स हैं? भिंड, टीकमगढ़, उज्जैन और देवास। ऐसे ही 10 सीट्स में से 6 सीट्स जो हैं वो एसटी कैटेगरी के लिए रिजर्व्ड हैं। तो वो कौन कौन सी हैं? रतलाम, खरगोन, धार, बैतूल, शहडोल और मंडला। तो दोस्तों ये हमने एक जनरल ओवरव्यू देखा। अब इसके आगे के और सारे फैक्ट्स हैं तो उनको हम डिस्कस करेंगे, लेकिन उसके पहले आप ये चीज़ नोट कर लीजिए। तो दोस्तों अब हम एमपी के जनरल इंट्रोडक्शन के बारे में थोड़ी और पॉइंट्स के बारे में जानेंगे और कुछ सामान्य बातें हैं उनको जानेंगे। तो आइए सबसे पहले देखते हैं एमपी का लैटिट्यूडनल एक्सटेंट क्या होता है। कौन सा एक्सटेंट? Latitudinal extent. अब कई मेरे भाइयों की ये समस्या रहती है कि लैटिट्यूड ऐसी होती है या ऐसी होती है। अब मान लीजिए जो उस बैकग्राउंड से हैं जिनका ज्योग्राफी सब्जेक्ट रहा है उन्हें तो बहुत आराम से याद ही होता है, लेकिन कई लोगों को इसमें कंफ्यूजन हो जाती है। तो इसको ऐसे याद करेंगे कि जो लैटिट्यूड है वो कैसी रहती है, वो लेटी रहती है, ठीक है। और अब जो बची वो लॉन्गिट्यूड हो गई, है ना। बहुत ही इजी तरीके से, इसी तरीके से आप भी अपने कुछ कुछ रिलेट करके उस चीज़ को याद रख सकते हैं। पूरी पढ़ाई में आप ऐसा कर सकते हैं, रिलेट करके पढ़ सकते हैं, है ना। तो लैटिट्यूडनल एक्सटेंट क्या होता है? <coughs> 26 डिग्री नॉर्थ से, सॉरी 21 डिग्री 6 मिनट नॉर्थ से 26 डिग्री 30 मिनट नॉर्थ तक। ये क्या होता है? लैटिट्यूड। मतलब एक लैटिट्यूड ऐसे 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 इधर से निकली और एक इधर से निकली। इस वाली लैटिट्यूड की जो वैल्यू है, जो इसका साउथ मोस्ट पॉइंट है, उसकी उस लैटिट्यूड का जो वैल्यू है वो क्या है? 21 डिग्री 6 मिनट, है ना। ये वाला साइन जो होता है ये मिनट का होता है, उसको हम कभी ज्योग्राफी पढ़ेंगे तो उसमें अच्छे से समझेंगे, ठीक है। और नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट की जो लैटिट्यूड एक्सटेंट होता है वो होता है 26 डिग्री 30 मिनट नॉर्थ, ठीक है। इसी तरीके से अब हम समझेंगे लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट क्या होता है। तो लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट ये होता है जहां हम ऐसे वर्टिकल लाइंस की बात करते हैं, <coughs> जो ग्लोब पर वर्टिकल लाइंस होती हैं वो लॉन्गिट्यूडनल कहलाती हैं, <coughs> है ना। तो अब हम समझेंगे इसका क्या है एक्सटेंट। तो ये होता है 74 डिग्री 9 मिनट ईस्ट से बयासी डिग्री अठहत्तर सॉरी अड़तालीस मिनट ईस्ट तक। तो यहाँ से एक ऐसी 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 लाइन आती है, ये होती है चौहत्तर डिग्री 9 मिनट ईस्ट और ये होती है बयासी डिग्री अड़तालीस मिनट ईस्ट। अब कई लोग जब शुरू शुरू में तैयारी शुरू करते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की, जब उनने ज्योग्राफी के बेसिक्स को नहीं पढ़ा होता है तो उनके लिए ये डाउट हो जाता है कि भाई यहाँ भी नॉर्थ है, यहाँ भी नॉर्थ है, यहाँ ईस्ट है तो यहाँ भी ईस्ट है, ऐसा क्यों होता है? तो मैं यहाँ पे उस चीज़ को डिस्कस नहीं करूँगा, क्योंकि उसमें क्लास बहुत लंबी हो जाएगी। तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपको भी ये कंफ्यूजन है तो पहले आप लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड चैप्टर जो ज्योग्राफी में है उसको अच्छे से पढ़ें, है ना। अब बात हम करते हैं मध्य प्रदेश का एरिया क्या है। ये जो पूरा मध्य प्रदेश है इसका एरिया क्या है, तो मध्य प्रदेश का एरिया है 3,08,252 किलोमीटर स्क्वायर। कितना है? 3,08,252 किलोमीटर स्क्वायर। और जो ये मध्य प्रदेश का एरिया है ये पूरे इंडिया के एरिया के 9.38% है। कितना है? 9.38%। और इसी के साथ जो हमारा मध्य प्रदेश है ये सेकंड लार्जेस्ट स्टेट है एरिया वाइज। कैसा है? <coughs> सेकंड लार्जेस्ट स्टेट है एरिया वाइज, ठीक है। अब हमें एक बात और पता होनी चाहिए कि जो एमपी है वो कंप्लीटली लैंड लॉक्ड स्टेट है, मतलब उसके चारों तरफ कंप्लीटली लैंड से घिरा हुआ है, है ना, कहीं पे भी समुद्री सीमा नहीं है। ऐसा क्यों? क्योंकि एमपी चारों तरफ से अपने नेबरिंग स्टेट्स से घिरा हुआ है। तो आइए जानते हैं एमपी के कितने नेबरिंग स्टेट्स हैं। तो एमपी के पास हैं 5 नेबरिंग स्टेट्स। कितने? 5 नेबरिंग स्टेट्स, पड़ोसी राज्य। वो कौन-कौन से? पहले राजस्थान, लगभग इस जगह पे इस इतना जो एरिया होता है एमपी के वो राजस्थान का होता है। फिर गुजरात, लगभग यहाँ का एरिया जो होता है वो गुजरात का होता है। फिर महाराष्ट्र, इतने एरिया में ये महाराष्ट्र होता है। फिर यूपी, तो यहाँ पर इस साइड से यूपी से घिरा हुआ होता है। और छत्तीसगढ़, तो यहाँ पे इतना जो रीजन होता है वो छत्तीसगढ़ से घिरा हुआ होता है, ठीक है। दोस्तों ये जो पड़ोसी राज्य हैं ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, आप इनको अच्छे से याद रखें। और एमपी का एरिया भी सीधा-सीधा एग्जाम में पूछ लिया जाता है। और ये 9.38% ऑफ इंडिया, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब एमपी का क्लाइमेट, एमपी के क्लाइमेट का क्या टाइप है? <coughs> जब ज्योग्राफी हम पढ़ेंगे तो उसमें देखेंगे बहुत सारे टाइप के क्लाइमेट होते हैं। तो ऐसे ही एक टाइप का क्लाइमेट होता है टेम्परेट मानसून क्लाइमेट। तो एमपी के पास कौन से टाइप का क्लाइमेट है? Temperate monsoon climate. अभी मैं इसमें डीप नहीं जा सकता क्योंकि ये खुद ही बहुत बड़ा टॉपिक है, है ना। हम इसको एमपी की ज्योग्राफी में अच्छे से समझेंगे, लेकिन अभी के लिए आप इतना याद रखें कि एमपी का जो क्लाइमेट है वो कौन सा है? Temperate climate monsoon, sorry temperate monsoon climate, ठीक है। ये चीज़ एज it is exam में पूछी जाती है। अब हम देखेंगे एमपी की एवरेज रेनफॉल कितनी है, मतलब पूरे साल में एमपी में एवरेज कितनी वर्षा होती है। तो एमपी में जो एवरेज रेनफॉल की वैल्यू है वो है 112 सेंटीमीटर। कितनी? 112 सेंटीमीटर। अब एमपी में सबसे ज़्यादा वर्षा कहाँ होती है? एमपी में सबसे ज़्यादा वर्षा होती है पचमढ़ी में। पचमढ़ी कहाँ पे आता है? होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट में आता है, है ना, पचमढ़ी में होती है। और सबसे कम वर्षा कहाँ पे होती है? वो होती है भिंड डिस्ट्रिक्ट के गोहद में, है ना। एक जगह है भिंड में गोहद नाम से, वहां पर एमपी में सबसे कम वर्षा होती है, ठीक है।
आप जानते हैं दोस्तों एमपी में कुछ एक्सट्रीम पॉइंट्स हैं उनके बारे में। तो एमपी में नॉर्दर्न मोस्ट जो डिस्ट्रिक्ट है या नॉर्दर्न मोस्ट जिला जो है वो कौन सा है? मुरैना, ठीक है। सदर्न मोस्ट डिस्ट्रिक्ट कौन सा है? बुरहानपुर, ठीक है। वेस्ट मोस्ट डिस्ट्रिक्ट कौन सा है? अलीराजपुर। <coughs> और ईस्ट मोस्ट डिस्ट्रिक्ट कौन सा है? सिंगरौली। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको आप अच्छे से याद रखें, है ना। अब हम देखेंगे एमपी में जो मैंने आपको अभी बताया कि लेटेस्ट सेंसस के अकॉर्डिंग हम सभी डेटा को मानते हैं, तो अभी जो लेटेस्ट सेंसस है हमारे लिए वो कौन सी है? 2011, क्योंकि अभी हाल में कोई भी सेंसस नहीं आई है, है ना। तो हम तो 2011 को ही लेटेस्ट सेंसस मान के चलेंगे। तो 2011 की जनगणना के अकॉर्डिंग एमपी का जो लिटरेसी रेट है, मतलब एमपी में कितने लोग साक्षर हैं, है ना, कितने परसेंट लोग साक्षर हैं, तो वो कितने हैं? 69.3%। बहुत ही इंपॉर्टेंट डेटा है, इसको याद रखें क्योंकि ये अक्सर सिली मिस्टेक्स हम कर देते हैं एग्जाम्स में और डेटा गलत करके आ जाते हैं, ठीक है। सेक्स रेशियो जो लिंग अनुपात होता है वो कितना है एमपी का? वो है 931। कितना है? 931, ठीक है। अब पॉपुलेशन डेंसिटी जो <coughs> सॉरी जनघनत्व होता है वो एमपी में कितना है? वो है 236। कितना? 236। पॉपुलेशन ग्रोथ रेट मतलब किस रेट से एमपी की जो पॉपुलेशन है वो बढ़ रही है, तो पॉपुलेशन ग्रोथ रेट है 20.3%। दोस्तों जब हम <coughs> सेंसस वाला टॉपिक पढ़ेंगे तो उसमें पूरी सेंसस को बहुत ही डीप में पढ़ेंगे, क्योंकि ये एक जनरल इंट्रोडक्शन है, इसीलिए हम यहाँ पे ऊपर ऊपर फैक्ट्स देख रहे हैं, ठीक है। अब देखते हैं दोस्तों एमपी में जो संभाग हैं, डिवीजन्स हैं, वो कितने हैं। तो एमपी में टोटल 10 संभाग हैं, है ना। कितने संभाग हैं? 10 संभाग। दोस्तों जब हम रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ एमपी पढ़ेंगे या एमपी का पुनर्गठन पढ़ेंगे, जब हम संभाग के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, कौन सा संभाग कैसे बना, कौन सी तारीख को बना, सब कुछ। अब <coughs> एमपी में जिले कितने हैं, टोटल डिस्ट्रिक्ट कितने हैं, तो एमपी में टोटल डिस्ट्रिक्ट हैं 52। कितने हैं? 52, ठीक है। एमपी में विकास खंड कितने हैं, ब्लॉक कितने हैं। अब जब हम पंचायत पढ़ेंगे ना तो वहां पर हम ब्लॉक के बारे में जानेंगे। तो ब्लॉक कितने हैं? 313। एज it is paper में पूछा जा सकता है, है ना। अब एमपी में नगर निगम कितने हैं, तो एमपी में दोस्तों नगर निगम 16 हैं, लेकिन 2018 में दो नगर, दो जगह और नगर निगम सैंक्शन होने की बात हुई है, उन्हें मंजूरी मिली है, इसीलिए कहीं-कहीं पे आंसर 18 दिया जाता है और कहीं-कहीं पे 16 दिया जाता है। लेकिन हम ऑप्शन के हिसाब से याद रखेंगे, अगर 18 दिया है तो 18 लगा देंगे, 16 दिया है तो 16 लगा देंगे, लेकिन 16 और 18 दोनों दिया है तो उस केस में <coughs> या तो जो एग्जामिनर है, जो भी एग्जाम है उसमें दो आंसर दिए जाएंगे या तो 16 आंसर माना जाएगा, ठीक है।
अब नगर पालिका कितनी है? नगर पालिका है दोस्तों 98, मतलब एमपी में टोटल कितनी नगर पालिकाएं हैं? 98। तो दोस्तों इसी के साथ हमने जो एमपी का जनरल एक इंट्रोडक्शन है उसको कंप्लीट कर लिया है। तो दोस्तों अगर हमारी ये वीडियो पसंद आई है आपको तो हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोस को शेयर करें और कमेंट्स में जो भी सजेशंस हैं दें।